सल्मान खान और अश्राय की लव स्टोरी बॉल्वर्ड की प्रेम कहानियों में कभी ना भूली जाने वाली कहानी है जिसमें सल्मान इस लव स्टोरी के नायक थे दरहसर वो आश्की की आग में ऐसे जुल से की खलनायक बन गें ये कहानी है एक आशिक की बेपना महब्बत की जो प्यार में कुछ भी कर गुजल जाने को तयार था लेकिन अपने ही गलतियों की वज़े से अपनी खूपसूरत रिस्ते को खो वैठा हम आपको बता रहें के ऐ भी एंट्री हीमारी थी ये वो दौर था जो सल्मान का दिल सोमी अली के लिए धलकता था उस दौर के फिल्मे मैगजीन में 26 खबरों के मुताबिक सल्मान सोमी को लेकर काफी सीरियस थे और उसे शादी भी करना चाहते थे लेकिन उसी बख सल्मान की नजर एश्वेरया पर जिसमें सोमी का दिल कुछ ऐसा टूटा था जिसमें आहत होकर वो हिंदुस्तान छोड़कर चली गई एक मैगजीन के मुताबिक मनसूर अली की फिल्म जोश को करने से सल्मान ने सिर्फ इसले इंकार कर दिया किकि उस फिल्म में उन्हें एश्वरय के भाई का किरदान निभाना था कहते हैं कि सल्मान ने एश्वरिया का कर्यर बनाने का बीड़ा उठाया और कई प्रोड्यूसर से उनकी सिफारिश भी की सल्मान की वज़े से ही एश्वरिया को हम दिल दे चुके सरम जैसी बड़ी फिल्में मिली सल्मान की दोस्स संजय निला भनसाली ने एश्व को इस फिल्म में व्रेक दिया यही वो फिल्म थी जहां से सल्मान और एश्वरिया की और केम कहानी की शुरुआत हुई फिल्म के शूटिंग के साथ दोनों एक दुसरे के करीब आने लगे बताया जाता है कि सल्मान के दोस्त एश्वेरय को भावी कहकर बुलाते थे दोरों सितारों के लफ स्टोरी चली रही थी कि उनकी जिन्दगी में एक ऐसा तूफान आया जिसने सब कुछ हिला कर रख दिया एक दिन आधी रात को सल्मान एश्वेरय के घर पहुँच गए और उनका दर्वाजा जोर से पीटने लगे सल्मान ने गुस्से में 19 मंजिन से कूदले की धंकी तक दे दी सुभा 3 बजे तक दर्वाजा पीटते रहे करीब 6 बजे घर का दर्वाजा खुला सल्मान के हंगामे के पीछे की वजे ये बताई जाती है कि वो एश्वेरय से शादी करना चाहते थे लेकित एश काम्याबी की सीड़ी चड़ी रही थी और इस मक्स शादी नहीं करना चाहती थी इस घटना के बारे में सालों के बाद सल्मान ने खुद एक मैगजील को दे इंट्रिव में कबूला था कि वो एश्वेरय के घर गए थे बाद में एक खबरे भी आये कि एश्वेरय के पिता ने सल्मान के खिलाव थाने में केस भी दर्च कराया इन सारी खबरों की वज़े से सल्मान की काफी बेज़ती हुई सल्मान बिना आश्वेरय को बता है अमेरिका चले गया है जब एश को ये बात पता चली तो वो बेहद नाराज हुई और उन्हों ने ये रिस्ता खतम करने का फैसला कर लिया इसी के बाद सलमान ने एक और तूफान खड़ा कर दिया जिससे इनके रिस्ते के अंत पर मोहर लग गई खबरों के मताबिक सलमान ने एश्वेरे की फिल्म कुछ ना कहो कि सेट पर हंगामा खड़ा कर दिया इस फिल्म के हीरो अभिशेक बच्चन थे कहते हैं कि सलमान ने उनकी कार तक में तोड़ फोड़ की कुछ सालों के बाद मैगजीन को दिये इंट्रिवू में एश ने माना कि सलमान ने उनके साथ मार पीट की थी उन्होंने बताया कि जब वो सलमान का फोन नहीं उठाती तो सलमान जगड़ा करते थे आखरकार जिस लव स्टोरी में भरोसा ना हो उसका अंत होना तो तै है स्पेसर डेस्क बियाच बीसी न्यूस उसको लाइक और शेर करना बिलकुल न भूलें